नमस्कार, आज हम लोग बात करेंगे लीवर से रिलेटेड नियोप्लाज्म की कंडीशंस के बारे में। यहाँ पर हम कवर करने की कोशिश करेंगे पीडियाट्रिक्स को, पैथोलॉजी को, सर्जरी को, रेडियोलॉजी को। इस तरीके से एक कॉन्सेप्ट बनाने की कोशिश करेंगे, वो कौन-कौन से बिनाइन नियोप्लाज्म हैं, वो कौन-कौन से मैलिग्नेंट नियोप्लाज्म हैं, उनके बारे में बात करेंगे और यह समझने की कोशिश करेंगे उस पर आधारित किस तरीके से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते रहे। अगर यहाँ पर देखें नियोप्लाज्म के बारे में, तो आगे बढ़ने से पहले हमें लीवर के हिस्टोलॉजिकल बेसिक स्ट्रक्चर की जानकारी जरूर होनी चाहिए। इस स्ट्रक्चर में लीवर के भीतर कई सारे लॉब्यूल्स होते हैं। लॉब्यूल्स को जब हम फाइनल डिटेल्स के तौर पर देखते हैं तो कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर नजर आता है। हर एक कॉर्नर पर पोर्टल ट्रायड की पोजीशन और सेंटर में सेंटर वेन की पोजीशन, सेंट्रल वेन की पोजीशन और पोर्टल ट्रायड, इसके बीच में ये हेपेटोसाइट्स के कॉर्ड्स को आप देख सकते हैं जो रेडिएटिंग मैनर में दिखाए जा सकते हैं। इसको जब फाइनल डिटेल्स के तौर पर देखा जाता है तो कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर बन करके आती है, जहां पर ये पोर्टल ट्रायड है और ये सेंट्रल वेन है। पोर्टल ट्रायड में क्या-क्या शामिल होते हैं तो यहाँ बाइल डक्ट होगा, पोर्टल वेन होगी और हेपेटिक आर्टरी होगा। पोर्टल वेन 75% यहाँ पर, अ, ब्लड की सप्लाई देता है, जबकि 25% कंट्रीब्यूशन हेपेटिक आर्टरी का होता है। अब इसके फाइनल डिटेल्स को थोड़ा सा अच्छे लेवल पर देखने की कोशिश करते हैं, जहां पर ये हेपेटोसाइट्स हैं, बाइल की कैनालिकुलाई है, कैनाल कैनालिकुलाई, उससे आपको याद रखना है। यहाँ पर ब्लड की वेसल्स जो आगे जाकर के सेंट्रल वेन में जाकर के मिल जाती हैं, इनके आसपास ये जो हेपेटोसाइट्स हैं, स्पेस ऑफ डिस्से है, स्टिलेट सेल्स की प्रेजेंस कहाँ पर होती है, उन सारी चीजों को एक बार जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा बाइल हेपेटोसाइट्स बना करके वापस बाइल डक्ट्स में डालता है। ये फिजियोलॉजी में भी हम पढ़ते आए हैं, ये कई जगहों पर हम पढ़ते हैं। इसी तरीके से हेपेटिक आर्टरी और पोर्टल वेन जो अपने ब्लड के यहाँ पर आगे की ओर भेजते हैं, जिससे होते हुए ये सेंट्रल वेन में पहुंच जाएगा। सेंट्रल वेन से आगे 2 टू 3 हेपेटिक वेन होते हैं जो इंफीरियर वेना केवा में जाकर के ड्रेन कर देते हैं। तो इस तरीके से ब्लड यहाँ से होता हुआ सेंट्रल वेन से होता हुआ आगे 2 टू 3 हेपेटिक वेन्स, सारे सेंट्रल वेन मिल करके अल्टीमेटली 2 टू 3 हेपेटिक वेन बनाते हैं, जहां से इंफीरियर वेना केवा में ये जाकर के ड्रेन कर जाते हैं। यहीं पर ये जो ब्लड वेसल्स हैं, ब्लड वेसल्स हैं, आप समझ सकते हैं ब्लड वेसल्स में क्या होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं। लीवर के भीतर उनको उस समय पता नहीं था साइंटिस्ट को, तो इसलिए मैक्रोफेजेस के लिए एक स्पेशल नाम दे दिया गया। बाद में चल करके पता चला ये भी मैक्रोफेजेस ही हैं, कुफ्फर सेल्स का नाम इन्हें दिया गया। ये वही हैं जो मैक्रोफेजेस होते हैं, लेकिन नाम यहाँ पर बदल जाता है। इसके बाद देखते हैं यहाँ पर ये हेपेटोसाइट्स दर्शाया गया है। ये हेपेटोसाइट्स बाइल की सिंथेसिस कर रहे हैं जो बाइल कैनालिकुलाई के थ्रू आगे बढ़ रहा है। ब्लड वेसल्स और हेपेटोसाइट्स के बीच में स्पेस ऑफ डिसे या पेरीसाइनोसाइडल स्पेस की प्रेजेंस दर्शाई गई। इस पेरीसाइनोसाइडल स्पेस में कुछ स्टीलेट सेल्स पाए जाते हैं। ये स्टीलेट सेल्स मॉडिफाइड फाइब्रोब्लास्ट हैं। आप देखें यहाँ पर ये जो स्पेस ऑफ डिस्से है, चाहे इधर चाहे इधर, इसमें कुछ स्टीलेट सेल्स पाए जाते हैं जो मॉडिफाइड फाइब्रोब्लास्ट हैं। इनका काम क्या है? इनका काम है विटामिन ए को स्टोर करना। इसके अलावा ये मॉडिफाइड फाइब्रोब्लास्ट सेल्स हैं। इसका मतलब क्या है? ये लगातार मल्टीप्लाई करके फाइब्रोसिस की प्रोसेस में इन्वॉल्व हो सकते हैं और सिरोसिस के दौरान इनका रोल होता है। जब हेपेटोसाइट्स डैमेज होते हैं तो ये ज़्यादा एक्टिव होकर के फाइब्रोसिस कराते हैं, जिसके कारण आगे सिरोसिस जैसी घटनाएं हमें देखने को मिलेंगी। तो आप, आपने सुन रखा होगा नोडुलर स्ट्रक्चर, नोडुलर स्ट्रक्चर जो लीवर में डेवलप होता है, तो उसमें क्या होता है, चारों तरफ से फाइब्रोसिस हो गया, आप कल्पना कर पा रहे हैं ना, चारों तरफ से फाइब्रोसिस, बीच बीच में छोटे छोटे स्पॉट्स जो हेपेटोसाइट्स के ग्रोथ करने की वजह से बनते हैं, जिसके कारण नोडुलरिटी हमें देखने को मिलता है लीवर के सरफेस पर। तो वो जो फाइब्रोब्लास्ट की एक्टिविटीज होती है, यहाँ जब हेपेटोसाइट्स डैमेज होंगे तो फाइब्रोसिस होगा, जिसके कारण बीच बीच में ग्रुप्ड, आप समझ सकते हैं हेपेटोसाइट्स की ग्रोथ की वजह से नोडुलरिटी होगी और ये फाइब्रोसिस जो होंगे उसके बीच में हार्डनेस प्रोवाइड कर देते, जो सिरोसिस का अल्टीमेटली हमें आउटकम देखने को मिलता है। तो स्टिलेट सेल्स की वजह से ऐसा होता है और ये लगातार मल्टीप्लाई करते हैं। ये नॉर्मल फंक्शन क्या है? विटामिन ए को स्टोर करना। अब चलते हैं, बात करते हैं लीवर से रिलेटेड कौन कौन से बिनाइन नियोप्लाज्म है और मैलिग्नेंट नियोप्लाज्म की कंडीशंस हैं। बिनाइन नियोप्लाज्म में liver haemangioma, hepatic adenoma, focal nodular hyperplasia, liver के सिस्ट जिसमें सिंपल सिस्ट और सिस्ट एडिनोमा जैसी कंडीशंस के बारे में हम स्टडी करते हैं। तो इन सभी के बारे में हम आगे बात करेंगे। मैलिग्नेंट नियोप्लाज्म के तौर पर हमें हेपेटोब्लास्टोमा जो पीडियाट्रिक एज ग्रुप में मोस्ट कॉमन मैलिग्नेंट ट्यूमर होता है, हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा जो एडल्ट्स में most common malignant primary malignant tumour hepatocellular carcinoma ही होता है। आपको पता होगा ना, आगे चल करके हम स्टडी करते हैं, इसमें पता चलता है कि लीवर में जो ट्यूमर की ग्रोथ होती है वो एक्चुअली मेटास्टेसिस की वजह से होता है। प्राइमरी लोकेशन उसका कोलोरेक्टल कार्सिनोमा के मेटास्टेसिस की वजह से लीवर के भीतर ट्यूमर ग्रो करता है। लेकिन अगर कहा जाए primary malignant tumour of liver तो वो हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है। पीडियाट्रिक एज ग्रुप के लिए हेपेटोब्लास्टोमा होता है। ये दोनों एग्जाम्पल। बाकी तीसरा इंट्राहेपेटिक कोलेंजियोकार्सिनोमा, फिर मेटास्टैटिक जो कैंसर लीवर तक पहुंचते हैं जैसे कोलन या रेक्टल के रीजन के कैंसर, इसके अलावा न्यूरोएंडोक्राइन कैंसर या ब्रेस्ट कैंसर या फिर ओवेरियन या प्रोस्टेट कैंसर भी मेटास्टेसिस करके लीवर तक जा सकते हैं। अब वो सारी चीज़ें जो एग्जाम्स में पूछी गई हैं उनके लेवल पर देखते हैं। तो most common liver tumour metastasis की वजह से हो, खासतौर पर कोलोरेक्टल रीजन के जो कैंसर होते हैं, ये NEET में पूछा गया क्वेश्चन है। एडल्ट्स में most common primary benign tumour वो HEMANGIOMA होता है। मतलब ये एडल्ट्स में अगर आप बिनाइन ट्यूमर जो सबसे कॉमन होगा, आगे हम इसके बारे में स्टडी करेंगे, HEMANGIOMA होगा। और most common primary मैलिग्नेंट ट्यूमर। बिनाइन तो HEMANGIOMA, तो मैलिग्नेंट कौन? हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा है। इसमें कौन सा ट्यूमर मार्कर राइज किए हुए होगा? एएफपी का लेवल राइज किए हुए होगा। इस तरीके से पीडियाट्रिक एज ग्रुप में मोस्ट कॉमन प्राइमरी बिनाइन तो वो होगा इन्फेंटाइल हेपेटिक HEMANGIOMA. पहले इसी ट्यूमर को हेपेटिक हेमेंजियो एंडोथेलियोमा कहा जाता था। वर्तमान समय में इसका नाम इन्फेंटाइल हेपेटिक HEMANGIOMA रखा गया है। Most common primary malignant tumour बच्चों में मैं आपको बता चुका हूं, और दोनों ही मैलिग्नेंट जो ट्यूमर हैं, चाहे एडल्ट्स में हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो, चाहे पीडियाट्रिक एज ग्रुप में हेपेटोब्लास्टोमा हो, दोनों की ही कंडीशन में अल्फा फीटोप्रोटीन्स का लेवल राइज किए हुए होता है। लिवर ट्यूमर जो पीडियाट्रिक एज ग्रुप को प्रभावित करते हैं, तो ओवरऑल जितने भी बच्चों में ट्यूमर होते हैं उसमें हेपेटिक ट्यूमर 2% के आसपास तक होता है। यंग चाइल्ड अगर है तो उसमें हेपेटोब्लास्टोमा के बारे में आप सोच सकते हैं। दूसरा हेमेंजियो एंडोथेलियोमा, जिसको करंटली इन्फेंटाइल हेपेटिक HEMANGIOMA कहा जाता है। तो ये दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे। बाकी कुछ और भी हैं, मेसेनकाइमल हेपेटोमा, सॉरी हमार्टोमा, तो ये सारे ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। पहला और दूसरा हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। यंग चाइल्ड की प्रेजेंटेशन में हेपेटोब्लास्टोमा, खासतौर पर एज ग्रुप क्या होगा? 3 ईयर से कम उम्र के बच्चों में most common malignant tumour under 3 year hepatoblastoma होता है। अगर थोड़ा सा ओल्डर एज में चला जाएगा तो वही हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा कुछ और भी हैं ओल्डर चिल्ड्रन में, अनडिफरेंशिएटेड एम्ब्रियोनल सार्कोमा या फोकल नोडुलर हाइपरप्लेसिया। लेकिन हमें जो पढ़ना है यहाँ पर ओल्डर चिल्ड्रन में hepatocellular carcinoma, focal nodular hyperplasia, यहाँ पर यंग चाइल्ड में हेपेटोब्लास्टोमा, हेमेंजियो एंडोथेलियोमा के बारे में स्टडी करना है। हम लोग यहाँ पर रेडियोलॉजी, पैथोलॉजी, पीडियाट्रिक्स और सर्जरी सारे पॉइंट्स को एक साथ असेंबल करने की कोशिश करेंगे और चलते हैं पहले ट्यूमर की ओर, हेपेटिक HEMANGIOMA या लीवर HEMANGIOMA. हेपेटिक HEMANGIOMA या लीवर HEMANGIOMA यहां पर देखा जा सकता है। सीटी स्कैन पर इसकी प्रेजेंस दर्शाई गई है। यह बिनाइन नियोप्लाज्म होता है, HEMANGIOMA. ऑल इंडिया पीजीआई में पूछा गया क्वेश्चन है। इसे इंसिडेंटली पाया जाता है। यह जनरली बहुत ज्यादा कोई क्लिनिकल प्रेजेंटेशन नहीं दर्शाता है। यह एक तरीके का वैस्कुलर ट्यूमर है। वैस्कुलर ट्यूमर अगर एक्सटर्नली प्रेजेंट करते हैं तो हेड और नेक के रीजन को प्रेजेंट करते हैं, और इंटरनल अगर लेवल पर वैस्कुलर ट्यूमर डेवलप होता है तो लीवर के भीतर डेवलप होता है, जो HEMANGIOMA के रूप में होता है। आमतौर पर ओसीपी लेने वाले लेडीज में इसके मामले देखने को मिलते हैं। इसमें मैलिग्नेंसी की पोटेंशियल रेयर होती है। पेशेंट एसिम्टोमेटिक होते हैं, इसलिए किसी और मामले की वजह से सीटी स्कैन कराया गया या कुछ और टेस्ट कराया गया जिसमें अचानक से इसके बारे में पता चलता है। एसिम्टोमेटिक होता है, ये सॉलिटरी होता है, अकेला होता है, राइट या लेफ्ट किसी भी लोब को इन्वॉल्व कर सकता है। इसकी ब्लड सप्लाई आमतौर पर हेपेटिक आर्टरी से मिलती है और इसकी ब्लड सप्लाई की वजह से ही ये लगातार ग्रो करता जाता है। कुछ मामलों में हेपेटिक HEMANGIOMA या लीवर HEMANGIOMA की प्रेजेंस लंप के साथ मिलती है, यानी राइट अपर क्वाड्रेंट में एक लंप जैसा फील होगा, लेकिन लीवर फंक्शन टेस्ट कराने पर लीवर फंक्शन टेस्ट नॉर्मल आता है। क्यों? क्योंकि बिनाइन नेचर का ट्यूमर होता है, लेकिन ये वैस्कुलर ट्यूमर है जो लगातार ग्रो कर रहा है। ब्लड की सप्लाई कहां से मिल रहा है? हेपेटिक आर्टरी से मिलता है। किसकी वजह से होता है? ओसीपी का यूज करने वाली लेडीज में इसके मामले देखे गए हैं। मान लीजिए कोई ऐसी फीमेल की हिस्ट्री जिसमें लंप की प्रेजेंस है लेकिन एलएफटी नॉर्मल है, तो फिर हम क्या कराएंगे? हम जानते हैं रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन में सीटी स्कैन कराएंगे। सीटी स्कैन यहां पर आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन इससे बेहतर होगा और अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं तो करंटली एम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, ट्रिपल फेज सीटी कराने की जरूरत पड़ेगी। यहां पर ट्रिपल फेज, तीन फेज में, जिसमें शुरुआती ये आर्टेरियल फेज होता है, उसके बाद वीनस फेज होता है, वीनस फेज के बाद इसके डिलेड फेज होते हैं। शुरुआती दौर में हम देख रहे हैं आर्टेरियल फेज में पेरिफेरल नोडुलरिटी देखने को मिल जाती है। तो यहां पर देख सकते हैं, यहां पर पेरिफेरल नोडुलरिटी के कुछ रीजन। थ्री फेज में यहां पर सीटी स्कैन की इन्वेस्टिगेशन किए जाते हैं। आर्टेरियल देखें यहां लिखा गया है, आर्टेरियल फेज में हमें नोडुलर एनहांसमेंट देखने को मिल रहा है। ये नोडुलर एनहांसमेंट थोड़ा सा और स्पष्ट हो जाता है। यहां पर देखें ये आर्टेरियल फेज, फिर पोर्टल फेज और उसके बाद डिलेड फेज। तो ये पोर्टल वेनस का जो फेज होता है इसमें नोडुलरिटी काफी स्पष्ट होती जाती है और ये पेरिफेरी से सेंटर की ओर होता हुआ हमें मिल जाता है। डिलेड फेज में यह सेंटर की ओर आगे की ओर प्रोग्रेस करता हुआ देखने को मिल जाता है। तो पेरिफेरल नोडुलर एनहांसमेंट हमने देखा, ये नोडुलर एनहांसमेंट जो सेंटर की ओर जाता हुआ किसी एसिम्टोमेटिक फीमेल के भीतर की ऐसी हिस्ट्री HEMANGIOMA के बारे में जानकारी देती। तो यहां पर हम देख रहे हैं आर्टेरियल फेज में नोडुलरिटी की प्रेजेंस, वीनस फेज में यह लगातार सेंट्रिपिटल फीलिंग भी दर्शा रहा है। यहां पर वॉश आउट जैसी घटना नहीं देखने को मिली। तो ये जो हमने ट्रिपल फेज में आर्टेरियल फेज, वीनस फेज जो देखा, इसमें नोडुलरिटी बनती रही और सेंटर से पेरिफेरी से सेंटर की ओर जाने का प्रयास की, जबकि इस तरीके के मामले हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के मामलों में नहीं होंगे। वहां पर जब हम स्टडी करेंगे तो देखेंगे हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के मामलों में वीनस वॉश आउट फेनोमेनन होती है। इस बात का क्या मतलब है? आगे हमें हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के बारे में स्टडी करने का मौका मिलेगा। अगर हम रेडियोलॉजिकल फाइंडिंग देखें तो आर्टेरियल फेज में देखें हाइपरवैस्कुलरिटी हमें हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के दौरान देखने को मिलता है, जबकि वीनस फेज या पोर्टल वीनस फेज जो होता है और उसके बाद जो डिलेड फेज है उस तरीके की हाइपरवेस्कुलरिटी समाप्त होने लगी है। इसका मतलब ये कहा जाता है arterial enhancement and venous wash out phenomenon कहां पर देखने को मिलता है? वो हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा में देखने को मिलता है। जबकि यहां पर जो हम देख रहे हैं HEMANGIOMA में पहले पेरिफेरल एनहांसमेंट था, वीनस फेज में वो अंदर की ओर जाता हुआ और ज्यादा एनहांसमेंट देखने को मिल जाता है। ऐसा हुआ क्यों? हम HEMANGIOMA में अंदर की ओर एनहांसमेंट आगे बढ़ते हुए क्यों देखते जा रहे हैं? इसके पीछे कारण यह है कि वैस्कुलर ट्यूमर होता है। जैसे जैसे ब्लड के और ज़्यादा कंट्रास्ट जाने का मौका मिलता है, उसका एनहेंसमेंट बढ़ता जाता है। जबकि हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा में देखें तो आर्टेरियल फेज में एनहेंसमेंट या हाइपरवैस्कुलरिटी ज़्यादा है और धीरे धीरे ये वॉश आउट होता जाता है और ऐसा लगता है कि कोई कैप्सूल जैसी स्ट्रक्चर बन गई है। तो venous wash out phenomenon triple phase CT के मामलों में कहां पर देखने को मिलेगा, सीडो कैप्सूल का फॉर्मेशन कहां पर मिलेगा, हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा में। जबकि यहां पर देख रहे हैं ये नोडुलर प्रेजेंटेशन के साथ बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है और बढ़ता ही जा रहा है। ये HEMANGIOMA की कंडीशन है। सारे पॉइंट्स को रिकॉल कर लेते हैं लीवर HEMANGIOMA से। Most common benign neoplasm adults में देखा जाए तो लीवर HEMANGIOMA होता है। पीडियाट्रिक एज ग्रुप में इसी का एक भाई बंधु है इन्फेंटाइल हेपेटिक HEMANGIOMA. इन्फेंटाइल शब्द जोड़ दिया जाएगा, इसी का भाई बंधु होगा, वो भी वैस्कुलर ट्यूमर होता है। बात समझ में आया? तो यहां पर क्या हुआ, HEMANGIOMA एडल्ट्स में और इन्फेंटाइल HEMANGIOMA कह देंगे तो पीडियाट्रिक एज ग्रुप के बिनाइन मोस्ट कॉमन ट्यूमर माने जाते हैं। ये इंसिडेंटली डिटेक्ट किया जाता है, बिनाइन है, इंसिडेंटली फाउंड है। कई बार एम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, एक बार पीजीआई में पूछा गया क्वेश्चन है, इंसिडेंटलोमा ऑफ लीवर, तो ये HEMANGIOMA ही होता है। एक तरीके का वैस्कुलर ट्यूमर है, जैसे कि मैंने आपको बताया। वैस्कुलर ट्यूमर एक्सटर्नली अगर देखा जाए तो हेड एंड नेक में और इंटरनली लीवर के भीतर देखे जाते हैं। इसमें मैलिग्नेंसी की पोटेंशियल रेयर होती है और ये फीमेल प्रीडोमिनेंट कंडीशन होती है। आगे हम कुछ और भी कंडीशंस देखेंगे जो बिनाइन ट्यूमर के होंगे और वहां पर भी सिमिलर टर्म्स हम सुनने को पाएंगे। Female predominant condition, haemangioma, FNH, adenoma जैसी कंडीशंस। तो इन तीनों ही कंडीशंस में जब हम देखेंगे तो फीमेल प्रीडोमिनेंट ये कंडीशन होती है। हमें कई सारे जब ऑप्शन में ट्रू एंड फॉल्स टाइप के ऑप्शन को देखना होता है तो उसमें यह भी बात लिखी हुई मिलती है, क्योंकि हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के जो मामले होते हैं वो मेल प्रीडोमिनेंट होते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि मेल प्रीडोमिनेंट हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा क्यों होता है, तो उसके पीछे रीजन ये है कि वो अल्कोहल से रिलेटेड होता है और मेल अल्कोहल ज्यादा पीते हैं, इस वजह से एक तरीके से ट्रेडिशन वाइज देखा जाए तो हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के मामले मेल्स में ज्यादा देखने को मिलते हैं। इस तरीके जो बिनाइन ट्यूमर है वो ओसीपी के रोल के साथ देखे जाते हैं। एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ने की वजह से बिनाइन ट्यूमर फीमेल में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यही वजह है कि प्री-, फीमेल प्रीडोमिनेंट इस तरीके के ट्यूमर देखने को मिलते हैं। फीमेल प्रीडोमिनेंट एसिम्टोमेटिक मैंने आपको पहले ही बता रखा है। इसमें सॉलिटरी अकेली इसकी प्रेजेंस होती है, राइट या लेफ्ट लोब इक्वली प्रेजेंट कर सकते हैं। ब्लड सप्लाई हेपेटिक आर्टरी की ब्लड सप्लाई की वजह से ग्रो करता है। और पैथोलॉजी, पैथोलॉजिकल फाइंडिंग में ग्रॉस, ग्रॉस जो फाइंडिंग होगी उसमें स्पॉन्जी मास लाइक इसका ग्रोथ होता है, एक लंप जो राइट अपर क्वाड्रेंट के भीतर देखने को मिलेगा। इसमें एलएफटी नॉर्मल मिलती है। क्या हमें आगे कभी हिस्टोलॉजी या हिस्टोलॉजिकल बेसिस पर इस पर जाने की जरूरत है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहां पर वैस्कुलर ट्यूमर है, इस वजह से रप्चर होने का रिस्क हो सकता है, इसलिए हिस्टोलॉजी बेस्ट इन्वेस्टिगेशंस हम नहीं करते हैं। फिर हम करेंगे क्या? सीटी स्कैन कर सकते हैं, एमआरआई कर सकते हैं, एंजियोग्राफी कर सकते हैं, अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं। तो इसमें सीटी स्कैन पर मैंने अभी आपको बताया एसिम्टोमेटिक कोई फीमेल है और उनका सीईसीटी, एक्चुअल में क्या होता है, जो सीईसीटी होता है वो लीवर के मामलों में बेहतर हमारी जानकारी देता है। अगर गॉल ब्लैडर का मामला हो तो अल्ट्रासाउंड, इसके अलावा अगर कॉमन बाइल डक्ट के आसपास का कोई मामला है तो एमआरसीपी जैसे मामले। तो यहां पर हम लीवर से रिलेटेड मामले हैं तो सीईसीटी करेंगे, जिसमें ट्रिपल फेज सीटी का क्या रिस्पॉन्स होगा उसको हम देखते हैं। तो हम काफी हद तक बिनाइन या मैलिग्नेंट नेचर के बारे में अनुमान लगा लेते हैं ट्रिपल फेज सीटी से। मैंने आपको बताया ना, थ्री फेजेस में हम देखते हैं। इस तरीके का रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन हम बहुत सारे जगहों पर करते हैं जहां कई स्टेप्स में हम रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो यहां पर भी ट्रिपल फेज सीटी जो आर्टेरियल फेज में नोडुलर एनहेंसमेंट के साथ मिल रही हो तो ये सजेस्ट करती है HEMANGIOMA के बारे में। वीनस फेज में यहां पर अंदर की ओर एनहेंसमेंट बढ़ता जाएगा जो सेंट्रिपिटल फीलिंग के बारे में दर्शाता है। यहां वॉश आउट जैसी बात नहीं होगी, वो बात हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा में होगी। अगर एमआरआई पर देखें तो लाइट बल्ब साइन हमें यहां पर देखने को, अल्ट्रासाउंड पर हाइपर इकोइक, हाइपर इकोइक एक मास की प्रेजेंस देखने को मिलेगी। तो मैंने आपको क्या कहा, मैंने कहा कि अल्ट्रासाउंड पर मान लीजिए हमें हाइपर इकोइक मैसिव ग्रोथ के बारे में जानकारी मिल रहा है। ऐसे मामलों में आगे बढ़ते समय हम ट्रिपल फेज सीटी करेंगे, जिसमें आर्टेरियल फेज जो 25 से 40 सेकंड के बीच में होगा, वीनस फेज ये 50 टू 60 सेकंड के लिए, डिलेड फेज 3 मिनट के दौरान लिए गए फिल्म होते हैं। तो इस तरीके से हम इसके बारे में पता करते हैं। हमने आपको बताया था सीडो कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर्स कहां पर देखने को मिला था, डिलेड फेज में HCC के मामलों में देखने को मिला था। ब्लीडिंग का रिस्क होता है इसलिए हम बायोप्सी नहीं करेंगे, हमें जो भी करना है इसी ट्रिपल फेज सीटी स्कैन से अनुमान लगा लेना होता है। इसमें पेरिफेरल नोडुलर, नोडुलर एनहेंसमेंट, बाद में वीनस फेज में भी ये पेरिफेरी से सेंटर की ओर बढ़ता हुआ जाएगा। ये NEET में सीधे तौर पर पूछा गया क्वेश्चन रहा है। पीडियाट्रिक एज ग्रुप में कई बार ऐसा देखा गया है कि ये लार्ज HEMANGIOMA थ्रोम्बोसाइटोपेनिया करा सकता है, क्योंकि वहां पर प्लेटलेट्स का कंजम्पशन, जिसके कारण कंजम्पशन कोआगुलोपैथी के साथ ये कंडीशन प्रेजेंट कर सकती है, जिसे हम कैशाबैक्स मेरिट सिंड्रोम कहते हैं। इसमें सर्जरी की आवश्यकता पड़ती है। कैसाबैक्स मेरिट सिंड्रोम जो HEMANGIOMA के पीडियाट्रिक एज ग्रुप में प्रेजेंटेशन को दर्शाता है, ये एक रेयर डिजीज है। इन्फेंट्स में आमतौर पर होते हुए हमें हिस्ट्री मिलेगी और ये HEMANGIOMA की एक स्पेशल प्रेजेंटेशन जिसमें प्लेटलेट काउंट्स डिक्रीज हो जाता है, ब्लीडिंग की वजह से यहाँ पर प्रेजेंटेशन होता है। ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो सकता है, इसीलिए कैसाबैक्स मेरिट सिंड्रोम को HEMANGIOMA थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम कहा जाता है। तो कैसाबैक्स मेरिट सिंड्रोम में सर्जरी की आवश्यकता पड़ती है क्योंकि इतना बड़ा ट्यूमर हो चुका है जिसमें ब्लीडिंग का रिस्क होता है, कंजम्पशन कोआगुलोपैथी की वजह से ब्लीडिंग का रिस्क हो सकता है, इसलिए इसमें सर्जरी की आवश्यकता पड़ती है ट्यूमर को। HEMANGIOMA चूंकि यह लिटिल मैलिग्नेंसी की पोटेंशियल रखता है, अगर एसिम्टोमेटिक है तो कुछ भी करने की जरूरत है, लेकिन अगर साइज बड़ा हो रहा है, 5 सेंटीमीटर से ज्यादा बड़े साइज का है, फिर ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस सर्जरी ही होता है। तो HEMANGIOMA में 5 सेंटीमीटर से कम साइज अगर है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं, हम पेशेंट को इंश्योर कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन अगर वो ग्रो करके बढ़ गया है या उसकी साइज 5 सेंटीमीटर से ज्यादा हो गई है तो फिर सर्जरी ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस के तौर पर होता है। सवाल पूछा गया है, all are true about liver hemangioma except most commonly seen in female, बिल्कुल ठीक बात। Most detected incidentally in asymptomatic individual, यही बात हम शुरू से बोलते रहे। Show arterial enhancement with venous wash out, ऐसी कोई बात नहीं होती, ये तो हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के मामलों में देखने को मिलता है। Giant hemangioma have risk of rupture, बिल्कुल ठीक बात है, रप्चर होने का रिस्क होता है, इसलिए हम यहाँ पर बायोप्सी करने से बचते हैं। अब तक जितना भी चीज़ें हम लोगों ने स्टडी किया उसमें क्या पढ़ा है, हम लोगों ने स्टडी किया लीवर के ट्यूमर अधिकतर मामलों में मोस्ट कॉमनली मेटास्टेसिस की वजह से होते हैं। अगर कहा जाए प्राइमरी बिनाइन ट्यूमर तो HEMANGIOMA है, एम्स में पूछा गया क्वेश्चन। और most common primary malignant tumour, malignant tumour hepatocellular carcinoma. बच्चों में अगर यही बात कहा जाए primary malignant tumour in children hepatoblastoma होते हैं। पीडियाट्रिक का, पीडियाट्रिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कई बार क्वेश्चन के तौर पर पूछा गया है। एम्स में पूछा गया point, which of the following liver tumour has a property to invade portal or hepatic vein. तो ये बात क्या कैवर्नस HEMANGIOMA या फोकल नोडुलर हाइपरप्लेजिया या Hepatic Adenoma में देखने को मिल सकता है। अगर आप इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो HEMANGIOMA, चूंकि हम HEMANGIOMA में ये बताना चाह रहे हैं कि ये मैलिग्नेंसी का पोटेंशियल नहीं रखता है, इसी तरीके से जो भी ट्यूमर मैलिग्नेंसी का पोटेंशियल नहीं रखते हैं उनमें पोर्टल या हेपेटिक वेन को इन्वेड करने की प्रॉपर्टी नहीं देखने को मिली है। तो हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा में इस तरीके की प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलती है। NEET में पूछा गया question, all of the following liver metastasis are typically hyperechoic. जैसा अभी हमने देखा कि यहाँ पर जो भी ट्यूमर हम बात कर रहे थे HEMANGIOMA में ही या कोई भी बात कर रहे थे तो उसमें हाइपर इकोइक प्रेजेंस मिलता है, लेकिन चांस की बात होती है लीवर में एक ट्यूमर का ग्रोथ जो हाइपो इकोइक प्रेजेंटेशन के साथ देखने को मिलेगा तो वो ब्रेस्ट ट्यूमर होगा। ब्रेस्ट के ट्यूमर के जो मेटास्टेसिस होते हैं वो हाइपोइकोइक होते हैं, वरना आरसीसी के मामलों में, कोलन कैंसर के मामलों में, न्यूरो एंडोथेलियल ट्यूमर के जो इन्वॉल्वमेंट होते हैं उनके मामलों में जो लीवर मेटास्टेसिस होता है उसकी प्रेजेंटेशन हाइपर इकोइक होती है। यहाँ पर भी जब हमने अल्ट्रासाउंड में यही बात कहा था, हाइपर इकोइक हमें ट्यूमर की ग्रोथ देखने को मिल रही है। हाइपोइकोइक केवल एक ही मामले में देखने को मिलता है, ब्रेस्ट के मामलों में। हमने स्टडी कर रखा है ना, सीटी में जब कहीं, कहीं हमें ट्यूमर, हार्ड ट्यूमर को कहना हो तो डेंस कहते हैं, एमआरआई में उसकी प्रेजेंटेशन को इंटेंस के टर्म में कहा जाएगा। अल्ट्रासाउंड पर कोई डेंस है मीन्स हार्ड है तो हाइपर इकोइक कहा जाएगा। अल्ट्रासाउंड के बाद एक्सरे पर देखें तो उसे ओपेक जैसे टर्म के साथ रिप्रेजेंट किया जाता है। तो HEMANGIOMA के मामलों में हम लोग ने क्या देखा, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर ओसीपी लेने की हिस्ट्री है तो उसे स्टॉप कर देना है। सिम्टोमेटिक अगर हैं या साइज 5 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो फिर इन्यूक्लिएशन किया जा सकता है। ब्लीडिंग का रिस्क अगर है तो जो ब्लड सप्लाई उस ट्यूमर के ग्रोथ को करा रही है उसे ब्लॉक कर देना चाहिए, एंजियो एम्बोलाइजेशन करा देना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे Hepatic Adenoma के बारे में। यह रेयर हेपेटिक बिनाइन ट्यूमर है, ध्यान रहे। मोस्ट कॉमन की बात हमने किया बिनाइन तो वो HEMANGIOMA था, लेकिन यहाँ पर Hepatic Adenoma के मामले रेयर होते हैं। यहाँ पर जो ट्यूमर ग्रो किया हुआ है ये Hepatic Adenoma है। देखा जाए तो सीटी स्कैन पर इसकी प्रेजेंस देखी जा रही है। ये यूजुअली सिंगल होता है, अगर मल्टीपल हुआ जो 12 टू 30% मामलों में मल्टीपल होने का रिस्क होता है, तो इसके लिए एक स्पेशल नाम देते हैं, वरना ये सॉलिटरी सिंगल ट्यूमर अगर मल्टीपल रहा तो कुछ स्पेशल नाम के साथ देखने को मिलता है जिसे हम हेपेटिक एडिनोमेटोसिस कहते हैं। अगर मल्टीपल रहा तो नाम क्या देंगे? हेपेटिक एडिनोमेटोसिस देंगे। इसकी प्रेजेंटेशन की जो केस स्टडी होगी जिस पर आधारित क्वेश्चन पूछा जाएगा वो एक हिस्ट्री दिया जाएगा फीमेल 20 टू 40 इयर्स की एज ग्रुप की जो ओसीपी ले रही हैं, तो ओसीपी लेने पर जो हेपेटिक ट्यूमर होने का रिस्क होता है वो Hepatic Adenoma के रूप में होता है। ध्यान रहे, HEMANGIOMA विदाउट ओसीपी के यूज के भी हो सकता है, लेकिन वो लेडीज जो ओसीपी का ज्यादा यूज कर रही हैं उनमें जिस ट्यूमर के होने के चांसेस ज्यादा होंगे वो Hepatic Adenoma. ये बात क्वेश्चन के तौर पर हमसे कई बार पूछा गया है, NEET में पूछा गया most common tumour associated with OCP use. अच्छा, एक बात यह भी देखी गई है कि यहां पर ये ट्यूमर हेपेटोसाइट से अराइज करते हुए अपने चारों ओर एक स्यूडो ट्यूमर का, स्यूडो कैप्सूल का फॉर्मेशन करता है। इस कट सरफेस में अगर हम देखें ग्रॉस इसका प्रेजेंटेशन तो कुछ इस तरीके से Hepatic Adenoma की प्रेजेंस देखने को मिलेगा। ओसीपी यूज करने वाली लेडीज में हमने आपको बता रखा है Hepatic Adenoma का एसोसिएशन क्रॉनिक अल्कोहलिज्म से भी हो सकता है। यहां पर इसके ग्रोथ को देखा गया, इसका हिस्टोपैथोलॉजिकल अगर इमेज देखा जाए तो जो ट्यूमर होते हैं वो प्रॉपर हेपेटोसाइट से अराइज करते हैं और उन्हीं के जैसी इनकी स्ट्रक्चर होती है। इतना ज्यादा हेपेटोसाइट्स का मल्टीप्लिकेशन हो जाता है कि वहां पर बाइल डक्ट या बाकी सारे स्ट्रक्चर्स समाप्त हो जाते हैं। थ्रू आउट हमें केवल और केवल हेपेटोसाइट्स की प्रेजेंस देखने को मिलेगी। हेपेटोसाइट्स और उनके भीतर फैट का डिपोजिशन, ग्लाइकोजन का डिपोजिशन, इस तरीके की प्रेजेंस देखने को मिलेगा। बाइल डक्ट्यूल्स तक समाप्त हो जाते हैं। अभी हमने शुरुआती दौर में देखा था ना बाइल डक्ट्यूल्स, जो पहला इनिशियल हमने स्टेटमेंट दिया था, वो सारी चीजें समाप्त हो जाएंगी, वो सारी चीजें क्रश हो जाएंगी क्योंकि हेपेटोसाइट्स ही केवल ग्रो करता जाएगा और उसके भीतर ग्लाइकोजन और फैट्स के डिपोजिशन देखने को मिलेंगे। एम्स में इसी बात को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया है, हीडा स्कैन नेगेटिव होता है, वो सारी चीजें अभी हम डिस्कस करेंगे। यहां पर जो सेल्स हैं वो हेपेटोसाइट्स के जैसी रिजेंबल करती हैं और उसी से डेवलप करती हैं। ओवरऑल यहां पर इतना बुरी तरीके से ये ग्रो करता है डिसऑर्गेनाइज्ड हेपेटोसाइट्स कि इसकी वजह से जो नॉर्मल आर्किटेक्चर होगा, जो कॉर्ड्स और वो सारी चीजें जो देखने को मिलती हैं, नॉर्मल लॉबुलर आर्किटेक्चर यहां पर समाप्त हो जाता है। तो देखते हैं Hepatic Adenoma, ये रेयर होता है, सिंगल होता है, अगर मल्टीपल रहा तो हेपेटिक एडिनोमैटोसिस करके इसके लिए एक स्पेशल टर्म दिया जाता है। फीमेल की हिस्ट्री होगी, ओसीपी का यूज होगा। पूछा गया मोस्ट कॉमन हेपेटिक ट्यूमर जो ओसीपी ले रही लेडीज होती हैं उनमें Hepatic Adenoma हो। ये राइज कहां से करता है? हेपेटोसाइट से। अपने चारों ओर वेल डिमार्केटेड मार्जिन रखता है जो स्यूडो कैप्सूल के फॉर्मेशन के साथ मिलता है। यहां पर ट्यूमर के रप्चर होने का रिस्क होता है 30 टू 50% तक मामलों में यहां पर ट्यूमर के रिस्क होने का रिस्क होता, मीन्स रिस्क हमें देखने को मिलता है और इसके कारण कई बार ऐसा होगा कि ये ट्यूमर रप्चर कर जाता है और इसके कारण हीमोपेरिटोनियम की प्रेजेंस देखने को मिलेगी। Hepatic Adenoma में मैलिग्नेंसी के ट्रांसफॉर्मेशन के भी चांसेस होते हैं। तो जहां हम HEMANGIOMA में कह रहे थे बहुत या ना के बराबर, मीन्स रेयर चांसेस वहां पर हम कह रहे थे HEMANGIOMA में मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन का, यहां पर मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन के रिस्क बहुत ज्यादा होते हैं कंपैरेटिव वे में कहा जाए तो यहाँ पर मैलिग्नेंसी की पोटेंशियल होती है, कंपैरेटिव वे में कह रहे हैं। फिर यहाँ पर रप्चर होने का रिस्क 30 टू 50% मामलों में, जिसके कारण ये हेमरेजेस के साथ प्रेजेंट कर सकता है और ये हीमोपेरिटोनियम की प्रेजेंटेशन हमें क्लिनिकल स्टडी के दौरान देखने को मिल सकता है। पैथोलॉजिकल फीचर जो हमने आपको कहा, हिस्टोलॉजिकल फाइंडिंग में हेपेटोसाइट्स के मल्टीप्लिकेशन इतने ज्यादा होंगे कि बाइल डक्ट्यूल्स, बाकी सारी चीजें, नॉर्मल जो लोब्यूल्स का आर्किटेक्चर होगा वो पूरी तरीके से समाप्त हो चुका होगा। क्यों? क्योंकि केवल और केवल हेपेटोसाइट्स ही थ्रू आउट हमें देखने को मिलेंगे। यहां पर कॉर्ड जैसी स्ट्रक्चर भी बहुत स्पष्ट नहीं होगी, केवल हेपेटोसाइट्स बहुत बड़ी संख्या में होंगे जिनके भीतर ग्लाइकोजन और फैट्स के डिपोजिशन देखने को मिलेंगे। बाइल डक्ट्यूल्स जैसी स्ट्रक्चर्स यहां पर समाप्त हो जाती। केस स्टडी बेस्ड एक क्वेश्चन पूछा गया है, एम्स में पूछा गया बाइल डक्ट्यूल्स या fibrous septa, portal tracts, central vein, ये सारे के सारे स्ट्रक्चर समाप्त हो चुके होते हैं। हिडा स्कैन में इस तरीके की फाइंडिंग हमें देखने को मिल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो नॉर्मल आर्किटेक्चर है लीवर का वो अब नहीं प्रेजेंट है। ये दोनों स्टेटमेंट क्वेश्चन के रूप में पूछे गए हैं, आप समझ सकते हैं Hepatic Adenoma से रिलेटेड ये टर्म दिए गए हैं। तो सीटी या एमआरआई पर कैप्सूल मिलेगा, वेल डिमार्केटेड हेट्रोजीनस मास देखने को मिलेगा जिसमें लगातार ग्रो कर रहा है तो उतना ज्यादा न्यूट्रिएंट्स तो मिल ही नहीं सकता, तो नेक्रोसिस होगा, हेमरेजेस के रिस्क होंगे, तो यहाँ जो लीजन होगा वो हेमरेजेस के साथ प्रेजेंट कर सकता है। ट्रिपल फेज सीटी में आर्टेरियल फेज में हाइपरवैस्कुलर या हेट्रोजीनस हमें वहां पर चेंजेस देखने को मिलेगा, हाइपरवैस्कुलर क्योंकि ये भी वैस्कुलरिटी के साथ प्रेजेंट करेगा। पोर्टल फेज में या ये कह रहे हैं वीनस फेज में आइसोडेंस या हाइपोडेंस प्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा। एम्स में पूछा गया question, all are true about hepatic adenoma except, पहला associated with anabolic steroid and OCP uses, बिल्कुल ठीक बात, हम शुरू से तो यही बोलते हैं 20 टू 40 इयर्स के एज ग्रुप की फीमेल ओसीपी का यूज कर रही हैं, ऐसी स्टोरी हो सकती है। होमोजीनियस मास नहीं, ये हेट्रोजीनियस मास होता है, हेट्रोजीनियस मास ऐसा हमें सीटी स्कैन पर मिलेगा। इसमें नेक्रोसिस और हेमरेजेस के साथ प्रेजेंस हमें देखने को मिलता है, कुछ इस तरीके की फाइंडिंग होगी। फीमेल प्रीडोमिनेंट, बिल्कुल ठीक बात है, होमोजीनियस मास नहीं होता है, ये हेट्रोजीनियस मास होगा। फिर एम्स का ही पूछा गया क्वेश्चन है, क्या इसे हेपेटिक एडिनोमेटोसिस कह सकते हैं अगर 10 से ज्यादा एडिनोमाज हो, यानी सॉलिटरी ना हो, मल्टीपल ट्यूमर्स हो, जो कि 12 टू 30% मामलों में मल्टीपल ट्यूमर के साथ इसकी प्रेजेंस देखने को मिलती है। आमतौर पर सॉलिटरी ट्यूमर होता है, लेकिन कुछ मामलों में मल्टीपल ट्यूमर्स के साथ इसकी प्रेजेंस देखने को मिलती है। अगर मल्टीपल रहा तो क्या इसे हेपेटिक एडेनोमेटोसिस कहा जा सकता है? बिल्कुल कहा जा सकता है। हेपेटोसेलुलर एडेनोमा और उसके कितने टाइप्स हैं, इम्यूनोहिस्टोकेमिकल मार्कर कौन कौन से हैं, उनके लेवल पर देखें तो हमारे पास HCA का type beta catenin, HNF1 alpha inactivated, inflammatory और अनक्लासिफाइड। यहीं से हमारे पास आंसर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मिल सकता है। रिस्क ऑफ मैलिग्नेंसी किसमें ज्यादा देखने को मिलेगा? बीटा कैटेनिन टाइप में। और इन्फ्लेमेटरी वाले में आप देखेंगे यहां पर इन्फ्लेमेशन से रिलेटेड मामले मार्कर्स के तौर पर देखने को मिलेंगे। तो CRP या फिर सीरम एमिलॉयड ए मार्कर के तौर पर देखा जा सकता है। बीटा कैटनिन में बीटा कैटनिन या फिर ग्लूटामिन सिंथेज मार्कर के तौर पर यहां पर इस्तेमाल किया जाता है। इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, मोस्ट कॉमन कौन सा होगा, थोड़ा सा यहाँ का डेटा आपको नहीं याद रखना है। मोस्ट कॉमन इन्फ्लामेटरी टाइप ही होगा जिसमें हम इन्फ्लामेटरी मार्कर्स की प्रेजेंस देखने को पाएंगे। सीरम एमिलॉयड ए या सीआरपी के मार्कर्स का लेवल यहाँ पर बढ़ा हुआ मिलेगा। H N F one hypoxia necrosis factor, यहाँ पर H N F one alpha का फुल फॉर्म होगा हेपेटोसाइट न्यूक्लियर फैक्टर वन अल्फा, और सबसे ज्यादा जो होता है वो इन्फ्लामेटरी होगा। ओवरऑल जो मोस्ट कॉमन होगा वो इन्फ्लामेटरी हमें मानना है। यहाँ फ्रिक्वेंसी दी गई लेकिन हम इसको नहीं मानेंगे, हम इसको ही मानेंगे। मैलिग्नेंसी के चांसेस किस में होंगे? बीटा कैटनिन एक्टिवेटेड जो एच सी ए के मामले होंगे उसमें। तो एडिनोमा के थ्री टाइप्स हैं। H N F one alpha, इसको सही कर लेना है, हाइपोक्सिया नहीं होगा, ये हेपेटोसाइट न्यूक्लियर फैक्टर वन अल्फा होगा। इसमें मैलिग्नेंसी का रिस्क नहीं होता है। बीटा कैटनिन में मैलिग्नेंसी का रिस्क होता है। यहाँ मार्कर के तौर पर ग्लूटामिन सिंथेज की प्रेजेंस देखने को मिलती है। इन्फ्लेमेटरी में इन्फ्लेमेशन से रिलेटेड I L six के म्यूटेशन की वजह से सी आर पी का लेवल बढ़ता है और इसमें इंटरमीडिएट रिस्क ऑफ मैलिग्नेंसी हो सकता है। मतलब ये कि मैलिग्नेंसी के जो एक्चुअल चांसेस हैं वो बीटा कैटनिन के मामलों में देखने को मिलते हैं। बस इतना सा रट लेना है। अगर देखा जाए तो अब तक हम लोगों ने HEMANGIOMA पढ़ लिया था जो हेट्रोजीनस ग्रोथ के साथ पेरिफेरल नोडुलैरिटी और उसके बाद सेंटर की ओर जाते हुए नजर आया था। लगभग वैसा ही यहां पर भी होता है, लेकिन यहां पर हेट्रोजीनस मास और strongly associated with OCP intake के साथ देखने को मिलता है। आगे हम पढ़ेंगे एफएनएच के बारे में, जो ट्रू नियोप्लाज्म नहीं होता है। यहां पर रेडियल स्पोक्स लाइक प्रेजेंटेशन हमें देखने को मिलेगा। ये सारी चीजें हम आगे और स्टडी करेंगे जब ट्रिपल फेज सीटी के फाइंडिंग्स के बारे में बात करेंगे। ट्रिपल फेज सीटी काफी हद तक हमें मैलिग्नेंस और बिनाइन ट्यूमर के बारे में आइडिया दे देता है। जैसे बायोप्सी के कई मामलों में रिस्क होता है, अगर वैस्कुलर हेपेटिक ट्यूमर है तो आप समझ सकते हैं रप्चर हो सकता है, जिसके कारण हीमोपेरिटोनियम जैसी कंडीशंस और लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशंस के साथ वो प्रेजेंट कर सकता है। इसीलिए ट्रिपल फेज सीटी पर लिए गए फाइंडिंग्स आगे हम इन सभी के बारे में और स्टडी करेंगे। केस स्टडी Hepatic Adenoma पर आधारित कैसे होगा? यहाँ पर अपर एब्डोमिनल पेन मिलेगा, जबकि HEMANGIOMA में इंसिडेंटल फाइंडिंग था। ये सिम्टोमेटिक फीमेल की हिस्ट्री होगी, 50 टू 70% मामलों में यही प्रेजेंटेशन होता है और यहाँ पर हेमरेज के रिस्क होते ही हैं, तो इसके कारण यह सोचा जा सकता है कि जो पेन है वो हो सकता है हेमरेजेस की वजह से हो, जो हीमोपेरिटोनियम डेवलप कर दिया गया है, जिसके कारण लोकल कंप्रेसिव सिम्टम्स की वजह से पेन हो रहा। सवाल यह भी पूछा गया, most common cause of non traumatic haemoperitoneum, तो rupture of hepatic adenoma. AIIMS का एक क्वेश्चन रहा है, अच्छे तरीके से हमें आंसर देना चाहिए। फिर एम्स में ही पूछा गया question, similarity between FNH and hepatic adenoma are all except, तो एफएनएच के मामलों में रप्चर होने का रिस्क नहीं होता है। बाकी दोनों ही बिनाइन ट्यूमर है, Hepatic Adenoma में रप्चर होने का रिस्क होता है, तो हीमोपेरिटोनियम इज कॉमन नहीं। बिलियरी एबनॉर्मेलिटीज, बिल्कुल ठीक बात है भाई, जब ट्यूमर ग्रो करेगा हेपेटोसाइट्स के ग्रोथ होने की वजह से बिलियरी एबनॉर्मेलिटीज तो देखने को मिलेंगी ही। फीमेल प्रीडोमिनेंट दोनों ही होते हैं। ओसीपी की इंटेक की हिस्ट्री हर बिनाइन ट्यूमर जो फीमेल प्रीडोमिनेंस के साथ नजर आता है उसमें कहीं ना कहीं ओसीपी के मामले दिए जाएंगे, बिलियरी आर्किटेक्चर प्रभावित हुई होगी, ये सारी चीजें एक मिक्स्ड प्रेजेंटेशन होता ही है, जिसमें अलग तरीके से अगर पता करना है तो Hepatic Adenoma के लिए एक स्पेशल बात लिखा जाएगा हीमोपेरिटोनियम की प्रेजेंस। इसी तरीके से जब HEMANGIOMA में चलेंगे तो उसमें इंसिडेंटल फाइंडिंग पर ज़्यादा जोर देते हुए हमें क्वेश्चन के आंसर की ओर बढ़ना होगा। मैनेजमेंट क्या कर सकते हैं, जिसकी वजह से ट्यूमर ग्रो कर रहा है उसे खत्म कर दीजिए, यानी ओसीपी बंद कर दीजिए। सिम्टोमेटिक केसेस में हो सकता है ट्यूमर को रिसेक्ट करना पड़े। अगर ट्यूमर में लगातार ग्रो कर रहा है और हेमरेजेस का रिस्क है या एक्यूट हेमरेजेस होने पर भी हेपेटिक आर्टरी का एम्बोलाइजेशन किया जा सकता है। नेक्स्ट लेवल पर हम बात करेंगे फोकल नोडुलर हाइपरप्लेजिया के बारे में और उसको कंपेयर करने की कोशिश करेंगे Hepatic Adenoma की कंडीशन के साथ। फिर हम आगे की ओर बढ़ेंगे तो फिर मैलिग्नेंट ट्यूमर हमारे सामने डिस्कशन का पॉइंट होगा।